समर आने से पहले ऐसे करें अपने aprajeeta, गुड़हल और गुलाब की केयर कि पूरे समर भर जो है आपके प्लांट फूलों से भरे रहें। तो कुछ ही ज़रूरी काम इस टाइम पर, कुछ ज़रूरी fertilizer इस टाइम पर अपने प्लांट को दें, जिससे कि आपका प्लांट हो जाएगा बहुत हेल्दी और उस पर खिलेंगे ढेरों फूल। तो बने रहेगा वीडियो में। सबसे पहले हम बात करेंगे बहुत खूबसूरत फ्लावर प्लांट aprajeeta की। aprajeeta जो है मोस्टली जो है श्रावण मास में पाया जाने वाला पौधा है और श्रावण मास में ये स्पेशली इस पर ब्लूमिंग आती है। वैसे तो पूरे साल भर जो है ये पौधा आपके गार्डन में फ्लावरिंग करता रहता है अगर आप इसकी केयर करते रहते हो, लेकिन स्पेशली जो बहुत ज़्यादा ह्यूज फ्लावरिंग होती है वो इस पर होती है श्रावण मास में। ये देखिए, ये है चावल का पानी और इसमें थोड़ा सा जो है हल्दी का पेस्ट मैंने इसमें डाला था। तो ये हम अपने प्लांट को देते हैं ताकि हमारे प्लांट पर किसी प्रकार का कीट का अटैक ना हो। तो ये आपको बीच-बीच में देते रहना। अभी जो टाइम है वो मेरे प्लांट की स्थिति कुछ इस प्रकार है और आपके प्लांट की कैसी है आप भी बताइएगा। तो इस टाइम पर आप अपने प्लांट को दें fresh tea leaf. Fresh tea leaf में जो है एन के पी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो प्लांट के ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। नाइट्रोजन, पोटेशियम और फास्फोरस। प्लांट की मिट्टी को जो है इस तरीके की बुरबुरी बनाएँ और सौगी रखें थोड़ा सा, पानी हमेशा मिट्टी को गीला रखें, क्योंकि श्रावण मास में पलने वाला पौधा है तो आप समझ सकते हैं इस पौधे को कितना पानी चाहिए होता होगा, तब जाके ये पौधा पनपता है। अगर आप इसकी सॉइल को थोड़ा भी ड्राई कर देंगे तो पौधा डेड हो जाएगा। तो इस तरीके से केयर करें इस पौधे की और इस पौधे को जो है डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें, इसको जो है और पौधों की छाँव में रखें। जैसे कि बगल में मेरा मनी प्लांट का पौधा है तो मैंने उसकी छाँव में, उसकी ओट में इस प्लांट को रखा है। ये पौधा ऐसा होता है कि किसी दूसरे पौधे के झुरमुट में ये पौधा पल जाता है। तो इस तरीके से aprajeeta की कुछ ये विशेष केयर है। बहुत मैंने वीडियो aprajeeta पर बना रखे हैं, तो अगर आप इसके बारे में पूरी डिटेल जानना चाहते हैं तो आप चैनल पर जा कर के चेक कर सकते हैं। इस टाइम पर अपने प्लांट की प्रूनिंग ज़रूर करें ताकि आपके प्लांट पर न्यू लीव्स ग्रो हों और न्यू शूट्स भी डेवलप हों रूट से। तो इस तरीके से जो है ये थे इस प्लांट के कुछ ज़रूरी टिप्स। आगे हम बात करेंगे दूसरे, अब हम बात करेंगे खूबसूरत फ्लावर प्लांट गुड़हल की। गुड़हल भी कई सारी वैरायटी कलर वेरिएशन में मिल जाता है, ड्वार्फ वैरायटी, लॉन्ग वैरायटी और हाइब्रिड वैरायटी, चाइनीज़, कई तरीके के आपको गुड़हल मिल जाएँगे। गुड़हल बहुत ही इजी टू ग्रो प्लांट है, कटिंग से आप इसे बहुत इजीली प्रोपेगेट कर सकते हैं और बहुत खूबसूरत ये प्लांट होता है, कई सारे कलर्स में मिलता है, तो आपके गार्डन को समर में एक नई खूबसूरती प्रदान करता है। ये टाइम तो ऐसा है फ्रेंड, ये टाइम फ्लावर्स का सीज़न है, तो चारों तरफ आपको फूल ही फूल दिख रहे होंगे। लेकिन जैसे ही जो है अप्रैल का मंथ ख़त्म होता है तो हमारे गार्डन में कुछ फूलों की कमी सी महसूस होती है। तो अगर आपने इस टाइम पर अपने इन प्लांट्स की केयर करी होगी तो ये प्लांट आपके गार्डन में कभी भी फूलों की कमी महसूस नहीं होने देंगे। और ये मेरा येलो hibiscus और एक पिंक hibiscus, मेरे पास hibscus की भी कई सारी वैरायटी है।
तो इस तरीके से जो है इस टाइम पर आप अपने प्लांट को प्रून करें, अपने प्लांट की गुड़ाई करें। गुड़ाई का मैं हमेशा आपको बताती हूँ, प्लांट की जब हम गुड़ाई करते हैं तो प्लांट में जो है ऑक्सीजन पास होती है। ये देखिए, ये मैंने इतनी अच्छे से ट्रून करा है अपना ये प्लांट और इतनी नई ब्रांचेज मेरे प्लांट पर डेवलप हो रही है कि आगे मुझे जो है सीज़न में इस पर बहुत सारी फ्लावरिंग मिलेगी। तो इस तरीके से जो है ये मैंने अपने प्लांट की केयर करी है। तो आप भी इस तरीके से ट्रून कर सकते हो अपने प्लांट को और उस पर ले सकते हैं आगे ढेरों ब्रांच और आपका प्लांट घना और बुशी बन जाएगा। हम बात करेंगे इसके सॉइल मीडिया की। तो इसका सॉइल मीडिया आपको ऐसा बनाना है जो वेल ड्रेन हो, जिस पर पानी रुके नहीं। ये मेरा कई साल पुराना hibscus है। तो जब आपका प्लांट पुराना हो जाए तो आप उसकी जो है रूट की, रूट को भी जो है रूट की कटिंग करें और रिपोर्ट ज़रूर करें प्लांट को। और ऐसा मतलब चेक करते रहें कि प्लांट पर कहीं रूट बाउंड तो नहीं हो रही है और कुछ ना कुछ fertilizer अपने प्लांट को देते रहें। तो इस टाइम पर जो है मैं दूँगी अपने प्लांट को काउडंग मैन्योर, काउडंग का लिक्विड fertilizer आप भी बनाएँ और अपने प्लांट को इस टाइम पर ये स्ट्रॉन्ग fertilizer दें, जिससे कि आने वाले टाइम पर आपका प्लांट अच्छे से फ्लावरिंग कर पाएगा। तो ये देखिए, ये है जो है, ये ब्रह्मी कंपोस्ट है एक्चुअली, और ब्रह्मी कंपोस्ट भी जो है बहुत लाभदायक होता है हमारे प्लांट के लिए। इसमें आपको हर तरीके के पोषक तत्व मिल जाएंगे जो प्लांट की नीड होती है और जिससे कि प्लांट ग्रो होता है अच्छे से। तो इसे कम से कम आप चार पाँच मुट्ठी ब्रह्मी कंपोस्ट इस समय पानी में भिगाएं और उसको अच्छे से जो है से वो कर ले, सेक कर ले। और जो आपको प्लांट को देना है वो है ये D A P, D A P diammonium phosphate. ये भी बहुत ज़रूरी होता है हमारे प्लांट की ग्रोथ के लिए। तो ये भी इस समय आप अपने प्लांट में अच्छे से दें और इनको बड़ी अच्छे से जो है आप एक से दो दिन के लिए आप इनको भिगा करके रख सकते हैं या इनको अच्छे से आप शेक कर लें और फिर अपने प्लांट के रूट में इसको दें। तो आपके प्लांट जो है इतना घना और बुशी हो जाएगा, उस पर इतनी फ्लावरिंग आएगी कि आपका मन खुश हो जाएगा। तो ये आप अपने दोनों प्लांट्स में दे सकते हैं, अपने गुड़हल के प्लांट में भी, aprajeeta में भी और अपने गुलाब के प्लांट में भी। अगला जो मेरा प्लांट है वो है गुलाब का प्लांट। तो गुलाब जो है बहुत ही खूबसूरत फ्लावर प्लांट होता है और मेरे ख्याल से ये हर किसी का पसंदीदा फ्लावर होगा। और मोस्टली जो है ये पूरे साल भर आपके गार्डन में ब्लूमिंग करते ही रहते हैं, अगर आप थोड़ा सा इनकी केयर करते हैं तो। देखिए कितना बड़ा साइज़ गुलाब का मेरे प्लांट पर खिल रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है फ्रेंड कि गुलाब जो है सन लविंग प्लांट होता है, तो इसे कम से कम छः से सात घंटे की धूप इसे प्रॉपर चाहिए होती है। इसकी जो सॉइल की हम बात करेंगे तो उसका सॉइल जो है प्रॉपर वेल ड्रेन बना होनी चाहिए, उसमें पानी रुकना नहीं चाहिए।
प्लांट में इस समय अगर आप इसको फर्टिलाइज़ करेंगे तो आगे आने वाले टाइम पर आपका प्लांट में खूब सारे कलियाँ बनेंगी, खूब सारे फूल खिलेंगे। तो ये है मेरा रोज़ का येलो और मैरून rose दोनों हैं मेरे। तो सबसे बड़ी बात यह है कि प्लांट की जो है रिपोर्टिंग भी आपको ज़रूर करनी है। रिपोर्टिंग आप करें, प्लांट की गुड़ाई भी आपको ज़रूर करनी है और अगर आप रिपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं इस टाइम तो प्लांट की डीप गुड़ाई करें। डीप गुड़ाई मीन्स अगर कहीं रूट बाउंड हो भी रही होगी तो वो रूट्स कट जाएँगी और प्लांट जो है अच्छे से डेवलप हो पाएगा। देखिए न्यू न्यू शूट्स जो है मेरी प्लांट पर खूब अच्छे से डेवलप हो रही है। तो ये डायअमोनियम फॉस्फेट का मैंने आपको बताया था, आप डायरेक्ट भी इसको दे सकते हैं और आप उस तरीके से जो है लिक्विड fertilizer भी बना सकते हैं। तो आप दोनों तरीके से लिक्विड fertilizer का जो है मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि लिक्विड fertilizer जो है एक इंस्टेंट ग्रोथ देता है प्लांट में और जहाँ आप इस तरीके से जो है डायरेक्ट fertilizer प्लांट में देते हैं तो ये डीएपी जो थोड़ा घुलने में टाइम लगाएगा और धीरे धीरे आपके प्लांट को ग्रोथ देगा। तो कुछ ये थे इसके महत्वपूर्ण टिप्स। दूसरा जो है ये प्लांट बहुत ही इजी टू ग्रो होता है प्रोपगेशन से। आप गुलाब की प्रोपगेशन बहुत इजीली कर सकते हैं, बहुत आराम से जो है प्लांट गुलाब जो है कटिंग से ग्रो हो जाता है। तो बस कुछ इस तो गुड़ाई करने के बाद जो हमने ये बनाया था लिक्विड मैन्योर, ये आप अपने सभी प्लांट्स में दे दें ताकि आपके प्लांट्स पर जो है आने वाले टाइम पर बहुत अच्छी सी फ्लावरिंग हो जाए। अगला प्लांट एक्सोरा, तो एक्सोरा भी बहुत खूबसूरत फ्लावर प्लांट होता है समर का और बहुत अच्छी फ्लावरिंग ये करता है, बहुत खूबसूरती आपके गार्डन को प्रदान करता है। एक्सोरा का भी सेम है फ्रेंड, इस समय आप एक्सोरा की बहुत अच्छे से ट्रूनिंग कर सकते हैं क्योंकि प्लांट पर न्यू न्यू ब्रांचेस ग्रोथ होने लगी है, ग्रो होने लगी है और इस टाइम पर यह सारा लिक्विड मैन्योर आप इसमें भी दें ताकि इस पर भी आने वाले टाइम पर अच्छी फ्लावरिंग हो। तो बस आज के लिए इतना ही। होप सो आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो अगर बहुत अच्छे लगे तो आगे तक भी ज़रूर शेयर करें फ्रेंड, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस दूसरों को भी देखने को मिले। और अगर अभी तक आपने बेल के आइकन को प्रेस नहीं किया है तो बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो जब तक के लिए दूसरा वीडियो लेकर के आती हूँ तब तक के लिए बाय, हैप्पी गार्डनिंग और इन्जॉय करते रहें, मस्त रहें, व्यस्त रहें।